Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, KIMS hospital मतलब कि Krishna Institute Of Medical Science की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम है 609 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 580.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 500.8 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 490 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 453 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 393 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम तो ग्रोथ है लेकिन एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा, उसके कारण प्रॉफिट में गिरावट आई, लेकिन ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 118.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 127 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 107 करोड़ करोड़ का एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का 86.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 98.6 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 79 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम ईपीएस की बात करें गाइस, तो कंपनी का जो ईपीएस है यहाँ पे अराउंड 10.1 रुपीज़ का है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। तो कंपनी का जो रिजल्ट पेश हुआ है एवरेज है, क्योंकि इनकम तो लगातार ग्रोथ है लेकिन एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल हुआ है। अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो मिलियंस में नंबर है। इनकम है 302.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 298 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 266.6 करोड़ का एक इनकम था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 218.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 200 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 196.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम डाउन है लेकिन एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में गिरावट आया है जो कि 83.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 97.9 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 70 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 62.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 74.6 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 52 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 7.83 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइज कंपनी का रिजल्ट अगर देखिएगा तो ओवरऑल एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.